हेलो गाइस, मैं आपके लिए BA 1st year का फर्स्ट सेमेस्टर के सोशियोलॉजी का थर्ड क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, तो क्वेश्चन है हमारा, क्या समाजशास्त्र एक विज्ञान है? समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति के विरुद्ध प्रस्तुत आपत्तियों का मूल्यांकन कीजिए। अथवा में क्वेश्चन दिया हुआ है हमारा, समाजशास्त्र एक विज्ञान है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। अथवा में क्वेश्चन और दिया हुआ है, समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति की विवेचना कीजिए। ये आपको तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनमें से अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आंसर यही लिखेंगे। ओके, तो आंसर है हमारा, किसी भी विषय की प्रकृति के संबंध में विचार आते ही यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि वह विषय विज्ञान है या कला है। ओके, इसी परिप्रेक्ष्य में समाजशास्त्र की प्रकृति के संबंध में सर्वप्रथम समाजशास्त्र के जनक अगस्त काम्टे ने इन इसको विज्ञान की कोटि में रखा। ठीक है, समाजशास्त्र के जनक कौन है बेटा? अगस्त काम्टे। बाद में दुर्खीम आदि विद्वानों ने समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित किया। कुछ विद्वानों का मानना है कि समाजशास्त्र एक विज्ञान नहीं है। वास्तव में जिस विषय के अध्ययन में विज्ञान की विशेषताएं पाई जाएं वह विषय विज्ञान है। ओके, समाजशास्त्र को विज्ञान कहने से पूर्व हमें ये जानना होगा कि विज्ञान क्या होता है। तो सांस-, सांसारिक घटनाओं के अनेक पक्ष होते हैं, जैसे प्राकृतिक है, सामाजिक है, आर्थिक है, आपका राजनीतिक, धार्मिक, मनोवैज्ञानिक, सांस्कृतिक आदि। यदि हम इनमें से किसी भी पक्ष का अध्ययन एक निश्चित पद्धति के द्वारा करते हैं तो प्राप्त ज्ञान को विज्ञान की श्रेणी के अंतर्गत रखा जाएगा। ओके, इसके बाद है हमारा समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति अथवा समाजशास्त्र एक विज्ञान है। तो समाजशास्त्र एक विज्ञान है क्योंकि उसकी प्रकृति में विज्ञान के सभी अनिवार्य तत्व स्पष्ट रूप से पाए जाते हैं। विज्ञान के प्रमुख तत्व हैं, फर्स्ट आपका दिया हुआ है वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग, तथ्यों पर आधारित। थर्ड आपका सत्यापनशीलता, फोर्थ है आपका वैश्विकता तथा वैज्ञानिक दृष्टिकोण, फाइव है आपका कार्य कारण संबंधों की खोज, सिक्स है आपका सार्वभौमिकता तथा यह सेवेंथ है बेटा पूर्वानुमान क्षमता। ओके।
जब किसी क्षेत्र में व्यवस्थित तथा क्रमबद्ध रूप से तथ्यों का अध्ययन करके निष्कर्ष निकाल, निकाले जाते हैं तो विज्ञान का जन्म होता है। ध्यान रखना, व्यवस्थित और क्रमबद्ध रूप से, ठीक है। विज्ञान के अनिवार्य तथ्यों के तथ्यों के आधार पर समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में प्रमाणित किया जा सकता है। ओके, भौतिक विज्ञान की भांति समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है। जिस प्रकार भौतिक विज्ञानों के अध्ययन में वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है, ठीक उसी प्रकार समाजशास्त्र में भी समस्या का चुनाव, उपकल्पना का निर्माण, अवलोकन आदि का प्रयोग किया जाता है। ओके, और अंत में वर्गीकरण, विश्लेषण, सारणीयन के पश्चात समानीकरण किया जाता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि समाजशास्त्र भी एक विज्ञान है, ठीक है ना। तो समाजशास्त्र की जो उन्होंने कंपेयर किया है वो विज्ञान से किया हुआ है यहाँ पे। सेकंड है आपका, समाजशास्त्र तथ्यों पर आधारित है। विज्ञान तथ्यों पर अर्थात सत्यता पर आधारित होता है। समाजशास्त्र में भी तथ्यों के संकलन में अवलोकन पद्धति का प्रयोग किया जाता है। किसी भी तथ्य की वास्तविकता को प्रमाणित करने के लिए अवलोकन से अधिक विश्वसनीय और कोई प्रणाली नहीं है। उदाहरण के लिए देखते हैं बेटा, गंदी बस्तियों के अध्ययन के लिए मलिन बस्तियों में जाकर समस्या के संबंध में तथ्य संकलित किए जाते हैं। थर्ड आपका समाजशास्त्रीय समानीकरण करणों का सत्यापन संभव है। अन्य विज्ञानों की भांति समाजशास्त्र के नियमों एवं सिद्धांतों को कभी भी कहीं भी जांचा परखा जा सकता है। उदाहरण दिया बेटा, बाल अपराध की संख्या में वृद्धि हो जाने पर समाज में अपराधों में वृद्धि हो जाती है, ठीक है ना। इसमें बाल अपराधों की संख्या में वृद्धि हो जाने पर इस नियम को कहीं भी कभी भी सत्यापित करने पर निष्कर्ष पहले जैसे ही आते हैं। फोर्थ है हमारा, समाजशास्त्रीय अध्ययन में वस्तुनिष्ठता होती है। वास्तविकता का तात्पर्य इस घटनाओं की वास्तविकता को प्रस्तुत करना है। समाजशास्त्री सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करते समय आदर्शों, मूल्यों, भावनाओं, पक्षपात आदि से प्रभावित न होकर निष्पक्षता से तथ्यों का संकलन करते हैं। किससे करते हैं बेटा? निष्पक्षता से। ओके।
जिससे समाजशास्त्रीय अध्ययनों के निष्कर्ष वस्तुनिष्ठ हो जाते हैं। इस आधार पर भी समाजशास्त्र एक विज्ञान सिद्ध होता है। फिफ्थ है बेटा आपका, समाजशास्त्र कार्य कारण संबंध की व्याख्या करता है। कोई भी घटना बिना कारण के घटित नहीं होती है। घटना घटित होने के होते समय एक निश्चित नियम काम करता है, ठीक है। इसीलिए समाजशास्त्र किसी सामाजिक घटना के बारे में केवल क्या है का ही वर्णन नहीं करता, अपितु कैसे है का भी वर्णन करता है। ओके, अर्थात घटना क्यों घटी या उससे घटना का क्या संबंध है, इसका भी उत्तर समाजशास्त्र देता है। ठीक है बेटा, समाजशास्त्रीय सामान्यीकरण सार्वभौमिक होते हैं। जिस प्रकार विज्ञान के नियम सार्वभौमिक होते हैं, मतलब यूनिवर्सल, इसी नियम के आधार पर समाजशास्त्रीय नियम भी सभी जगह समान निष्कर्ष देते हैं। उदाहरण के लिए समाजशास्त्र का नियम है कि जिस समाज में विवाह विच्छेद की संख्या में वृद्धि होती है, उस समाज में विघटित परिवारों की संख्या अधिक होगी। इस नियम के निष्कर्ष सभी देशों में एक जैसे ही मिलते हैं। अतः स्पष्ट है कि समाजशास्त्र में सार्वभौमिकता का गुण भी विद्यमान है। अतः समाजशास्त्र एक विज्ञान है। ओके, सेवेंथ है बेटा, समाजशास्त्र भविष्यवाणी करता है। विज्ञान की विशेषता है कि प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर भविष्यवाणी की जा सकती है। समाजशास्त्र के अध्ययन में भी क्या है के आधार पर क्या होगा का संकेत दिया जाता है। अर्थात कार्य और कारण के संबंधों का पता लगाने के बाद भविष्यवाणी भी करता है। उदाहरण, जिस समाज में अनैतिक परिवार होंगे उसमें बाल अपराधी उत्पन्न होंगे। औद्योगिकरण के फलस्वरूप ठीक है, एकांकी परिवार विकसित होंगे आदि से संबंधित पूर्व पूर्वानुमान समाजशास्त्र द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इसके बाद है बेटा समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति के विरुद्ध आपत्तियां। अनेक विचारक समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्वीकार करने को तैयार नहीं हैं। प्रकृति वैज्ञानिक समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति पर संदेह करते हैं तथा निम्नलिखित आपत्तियां प्रस्तुत करते हैं।
फर्स्ट है बेटा, सामाजिक घटनाओं की जटिलता। कुछ विद्वानों का मत है कि सामाजिक घटनाएं अत्यधिक जटिल होती हैं, इसलिए इस, इनका अध्ययन वैज्ञानिक ढंग से संभव नहीं है। सामाजिक घटनाओं में यह जटिलता दो कारणों से होती है। एक तो सामाजिक घटनाओं में विभिन्नता पाई जाती है, दूसरा वे पल पल परिवर्तित होती रहती है सामाजिक घटनाएं। ओके, इस कारण सामाजिक घटनाओं में एकरूपता का अभाव होता है। आपत्ति का मूल्यांकन देखते हैं हम लोग। इस आपत्ति का खंडन कह, यह कहकर किया जाता है कि सभी घटनाएं चाहे वे प्राकृतिक हों, सामाजिक हों या अज्ञानता की स्थिति में हों, जटिल दिखाई देती हैं, किंतु जैसे जैसे हम उन्हें समझना प्रारंभ करते हैं धीरे धीरे सरल दिखाई देने लगती हैं। ओके, उदाहरण जैसे कोई भी विदेशी भाषा प्रारंभ में बहुत मुश्किल या जटिल दिखाई देती है, किंतु वही भाषा सीख लेने के बाद में आसान लगने लगती है। सेकंड बेटा, समाजशास्त्र में प्रयोगशाला का अभाव। समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति, प्रकृति के विरुद्ध प्रमुख आपत्ति यह लगाई जाती है कि समाजशास्त्र के पास अपनी कोई प्रयोगशाला नहीं है। सामाजिक घटनाओं, सामाजिक समस्याओं, सामाजिक संबंधों तथा मानवीय व्यवहार का अध्ययन प्रयोगशाला में संभव नहीं है। आपत्ति का मूल्यांकन। प्राकृतिक विज्ञानों की प्रयोगशालाएं किसी विद्यालय, विश्वविद्यालय या अनुसंधान केंद्रों तक सीमित रहती हैं, जबकि समाजशास्त्रियों की प्रयोगशाला संसार के वे क्षेत्र होते हैं जिनमें सामाजिक समस्याओं के अध्ययन होते रहते हैं। अतः समस्त संसार ही समाजशास्त्र की वास्तविक प्रयोगशाला है। थर्ड हेडिंग है बेटा आपकी वैश्विकता का अभाव। समाजशास्त्र को विज्ञान कहने के विरुद्ध एक आपत्ति यह भी लगाई जाती है कि प्राकृतिक विज्ञानों की भांति मानव समाज का वैश्विक अध्ययन नहीं किया जा सकता। समाजशास्त्रीय निष्कर्ष पक्षपातपूर्ण होते हैं। आपत्ति है यहाँ पे। समाजशास्त्र में विभिन्न आधुनिक अवधियाँ तथा तंत्र विकसित होते रह, हो रहे हैं, जिनका प्रयोग करके निष्पक्ष सामग्री एकत्रित की जा सकती है। समाज के अमूर्त तथ्यों का भी प्रमापीकरण किया जा रहा है। फोर्थ हेडिंग है बेटा हमारी विशेष सामग्री को मापने में असमर्थ।
समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञानों के भांति अपने विषय सामग्री को माप नहीं माप नहीं पाता। सामाजिक घटनाएं अमूर्त होती हैं, इसलिए उन्हें भौतिक वस्तुओं की तरह नहीं मापा जा सकता है। इनके लिए, सामाजिक घटनाओं के लिए। आपत्ति का मूल्यांकन करते हैं। ग्रीन का कहना है कि वास्तव में विज्ञान और माप के मध्य कोई प्रत्यक्ष संबंध नहीं है। आधुनिक समय में मापक पैमानों के विकास के कारण सामाजिक घटनाओं को माप करना भी संभव होता जा रहा है। फाइव है बेटा, यथार्थता का अभाव। समाजशास्त्र में यथार्थता का अभाव है। प्राकृतिक विज्ञान यथार्थ विज्ञान है क्योंकि उसमें जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया जाता है वे प्रत्येक परिस्थिति में सत्य निकलते हैं। आपत्ति, इस आपत्ति के संबंध में यह तर्क प्रस्तुत है या प्रस्तुत किया जाता है कि यथार्थता और विज्ञान का कोई प्रत्यक्ष संबंध नहीं है। जब मौसम विज्ञान और भूगर्भ विज्ञान में यथार्थता का अभाव होते हुए भी उन्हें विज्ञान माना जाता है तो किस प्रकार समाजशास्त्र को विज्ञान कहने में क्या आपत्ति है? ओके, सिक्स है बेटा, भविष्यवाणी करने में असमर्थ। समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति के विरुद्ध यह भी आपत्ति लगाई जाती है कि समाजशास्त्र भविष्यवाणी करने में असमर्थ है, यह विज्ञान नहीं है, क्योंकि सामाजिक घटनाएं जटिल एवं परिवर्तनशील होती हैं। आपत्ति देखते हैं बेटा। इस आपत्ति के संबंध में यह कहा जा सकता है कि प्राकृतिक विज्ञान भी भविष्यवाणी करने की पूर्ण क्षमता नहीं रखते हैं। इस संबंध में चेस्टर अलेक्जेंडर ने कहा कि फर्स्ट दिया बेटा, मौसम विज्ञान विशेषज्ञ पाँच दिन पूर्व यह नहीं बता सकते कि भविष्य में मौसम कैसा रहेगा। सेकंड आपका है, अत्यंत कुशल डॉक्टर भी किसी बीमारी के संबंध में यह नहीं बता सकता कि मरीज को निश्चित रूप से कौन सी बीमारी है। ये किसने कहा बेटा? अलेक्जेंडर, चेस्टर अलेक्जेंडर ने। निष्कर्ष क्या है कि उपर्युक्त विवेचन से स्पष्ट है कि समाजशास्त्र के अंतर्गत अनेक ऐसी घटनाएं हैं जिनके संबंध में भविष्यवाणी की जा सकती है। साथ ही साथ समाजशास्त्र में विज्ञान की सभी विशेषताएं विद्यमान हैं। इसमें समाजशास्त्र में।
अतः समाजशास्त्र को विज्ञान न मानना औचित्यपूर्ण नहीं है। समाजशास्त्र के विरुद्ध उठने वाली आपत्तियां भ्रामक एवं आधारहीन हैं। अतः समाजशास्त्र पूर्ण रूपेण समाज का विज्ञान है। Thank you.